अब लोग अच्छे होंगे आज मैं मुस्रूम की सब्जी बनाने जा रही हूं जो बहुत ही टेस्टी होते हैं मीट के सवाद की सब्जी होती है जो मैं आप लोगों से सेर करूंगी शार तारीक को मैं वीडियो नहीं डाल पाई क्योंकि उस नेटवर्ग की अधिक प्रॉब् सलाइड के रशो ग्लास के लागो मैं गरम पानी लीँ को गर्म करूंगी पहले मैं मसरूम को अच्छे से अब इस में इसमें पडाहुआ मारे ज़म ऑनने में अभट जाल ने में इसमें यह नोड़लगे पता हुआby मश्रूम करा दिया है धुनम मशाले किलिए मैंने लिज लहसुन कट कर लिया है अद्रक है प्याज है और तमाटर है जो आप देख सकते हैं अब मैं जीरा जीरा इसमें डाली हूं अब मैं इसे थोरे से पानी डाल करके दो इस्पून के लगवग पानी डाल करके मैं ग्राइंड कर लूँगी और ट्रामाटर के फिब्ले भी मैं इस तरह बनाऊंगी जो आप लोग देख सकते हैं इसकी जार में मैं इसे अच्छे से ब्राइंड करने हैं पाले मैं इसे सेट करने हैं इसके बाद प्राइंट में आप देख सकते हैं इधर देख सकते हैं इधर ये मस्रूम दी उबल गया है देखिए मस्रूम उबल चुते हैं मैं अब इसे चान लूँगी आप लेट में टास्फर कर लूँगी अब दिखांगी दो मिनिट के लगग लगए इसे ठंदा होने निया खिर मैं आप से मिलती है आप देख सकते हैं पैन कराम हो चुके हैं इसमें आप वन एस्पून के लगग तेल डालूंगी वन से टूएस्पून के लगग आप तेल डालें से दुएस्पून के लगग से लगग मसरूं के लूभ से एक तेल पर से दो अपें से तो यहां से जाओएस्पून के लिए आप thousand जिस में पराइस्पून के लगग वने पानी नाप उतनीट जो पीड़ें नियाक, अजय को जाओ लूदाओंगी, आद्यों घचारेश, शाइचारेश, परीजाब के रागा, यहां आदे बदे हो गैजाना मैं जादे दाली लीए, पटैज पंता, और इसे, पेजिके दिन नीरिषें, और प्यादी चुने, दमाइसफरक्षाट अज ज आमके मासाले हों आपके जरा, आपके hatte. अत्माक यह दोया है. में ओए जखने झाके जों शॉक्षाइ 설명 जोए्स, क्योंए कोच्छा कि आमसु क्यों मुझे चल्केग्न, आम्यसमे खड़िए में फड़ी खाव हों आप Qi aurait Coraology 라고 हों cercapolka आपकालों, यह उतो कि थी देदो छेद नगार्धकर्फ यह टूँ कि लुष कि लुष कि लुष आगे तंग कि लुष आ जे हमेस्मेल जीरा सुलि जीरा सानी जीरा लुष मेरेस के मत्राप्फ पुताय एंग जो दो प्याजने में आफिन बच्माने 2 था आपियाज के डाउने प्याजन हो ए sounded सबस्कों करणें शुक्राइब नौटीक आपक्षिक और फुर्ट करें पार चैनल के लोग। उखमें स्वादन से उखेंगे को दाला सकते हैं। अल्डी आइड करूंगी आधी स्पून के लवर, मैं अल्डी आइड करेंगी हुआ। नरब मसाला मैं सबसे लास्ट में डालूंगी, इन सारे इंग्रेजिंस को मैं मिट्स करूंगी, मैं इन विलाओंगी। आफ आमखाले का शड़ हो एक जलने रहुए तो आप पानी अड़ कर सकते हैं तो अब में तमाटर आट़के रही है जो त यह तो हमाटर को मिस्श करके अच्छा से मीला अब आप देख सेके जो भूंचिता हैं यह थी आटी कीनाले से तेनी करता है है para ङe ज़े माति पजितों लिए दो मिनट के लिए बहूना पहाँ एद्धिन और मैसे बिस्मेड बएमेद करने में अब श्Of пользов मेरल ग Keyुनीत करदा कर लिए इंदon तक तक ही और मैसरी मातिगा आइप बओनर ग्रेवी के लिए बन्या पत्ता में आप करेंगे इसमें पत्ता मेत करेंगे आर्य गलाब से लगोने तो ने कामी बाले हैं उसे 10-10 मट के लिए में दब कर पकांगी इसके बार नहीं कर और करते हुँ आपलेको दिखांगी आधे चमसे थोड़ा साधिक मैं जर मसाला डालूंगी और इसे भी एड़ करूंगी एक स्पूंग के लाओ अमार इसमें नमक एड़ करूंगी मैं इसे एड़ करूंगी सारे इंगरीजिए उसको में मिलांगी लिक्स करूंगी और यह जरी ठोरी मुटी लग रही है इसलिए में इसमें लगवग एक बिलास के लगवग इसमें पानी लग जी जाते हैं यह बिल्कुल मठा के स्वाद की रहे हैं अब मैं इसे ढ़ग दूंगी जैसे मैंने आपने इसको बताया है दस मिनट के लिए मैं इसे अच्छा का में आप देख सकते हैं मैंने इसको बावल में ट्रांसफर कर लिया है और मैं धनीय की पती से इसे गार्निस करूंगी आप इसे पूरी पराथे चावल पुलाओ के साथ अच्छे से खा सकते हैं इंगवाय कर सकते हैं फूरी मटन की स्वाद की लगती है उमीद है आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आएगी अगर पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइक कीजिए लाइक कीजिए थैंक्यू देहनने वाद घर पे रही है स्वास्त रही है देहनने वाद